हे गाईज मा आशिक रस्वास्त बाड़लाई आश्रिंगर्फ युट्यूब चानल मा शाहतुर प्रिवस भीडियो मा हामी ले अडिट को डिसकर्शन गरे का थे हूँ आशे हमी अडिट कई अडिट काई अडिट कन्कुलूजन आन रिपोर्टिंग को बार माचें डिसकस गोना वालाचाम प्रोस ओल्यविक का रिपोर्ट युकुट्यूज फडीर्ट कोषन अउँछ रकोई लेकाइं Case STD मा पनी कोचछन सोद्यक हुन्छा की एस्टो एस्टो Case हरे और अदिटर ले चाहिं एश्टो रिपोर्ट इस्टो गणना चाहांँ छा के ऑड्यिटर ले यो रिपोर्ट इस्टो गणना सक्छा तो बन्ने जस्तो चाहिं कोचछन अडू Case STD मा पनी खिएको छो ते बरा चाहिं माता पालाई एकदा में पैसनेट ले चाहिं यो चाप्टर लाई पहंड़ा भांचु रो एकदा में अटेन्टी बरा चाहिं तापाईले यो वीडियो लाई हेन्ड मुँँँछ सो मैले अटिट रिपोर्ट लाई शूरू गरता चाहिं यहां दुट कर गर छुँ एसमा चाहिं अटिट रिपोर्ट दुट्रकारका माँचा इवटा अनमडिफाइड रिपोर्ट रो अरको चाहिं एसकी सिखे हो न भूसेए पौर्क में सब्चेम्यावाइं ADASURE करते स checkpoint मैं सब्लस्यांवा व से industry चोप्परतौर्णlogodad अब ब्लहां पाँक्नली के छए डिशा हम मुणोफाइड NIier programmeरे माल में और५ तरी पैली क्वालीवाइड तो financial statement चाहिं, financial reporting framework लहाँ चाहिं comply गार छा applicable, financial reporting framework लहाँ comply गार छा तेसे तही तो जात्य पानी laws and regulation अनुछा तो सब लहाँ comply गार छा तेसे तही उससले जात्य पानी material item मनँचा तो सोब खुरा आनमा चाहिं केस मना करी complete छा रो कुणिपने material misstatement चाहे उसमा छोई न मैटेरियल misstatement माड़ा चाहे फिरी छा यदि इसता कंडिशन अरू चाहे auditor ले हेर रो auditor लेचे determination कर शाए बास्ता माचे यह सब पी कुरा अरू चाहे satisfied छाहे मातरे और डिटरले चाहिए अन्क्वालिफाइड ओपिनियन की गवर्चा मना खरी अन्क्वालिफाइड ओपिनियन दिन छा अब छा मोडिफाइड रिपोर्ट मा चाहिए qualified opinion adverse opinion र disclaimer of opinion तीन पर क्यार को opinion हुँँचा unmodified report मा unqualified opinion यहोटा single and modified report मा चैं qualified opinion तेस पाछी adverse opinion र लास्ट मा चैं disclaimer of opinion अब यहां में चाहिए विस्तारे विस्तारे यो तीन अटे opinion ले यहार चो सबन्दा पहीला ता पहला qualified opinion रहनौ qualified opinion चैं कौती बेला यहोटा auditor ले qualified opinion दीन छाता यानौ लाइता if the auditor has identified material misstatement in the financial statement but the nature of misstatement is such that it would not affect overall position overall position not pervasive of the financial statement in a material manner then the auditor issues qualified opinion अब यह को चाहिए मेले एदमी simple भासामा बन्यों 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 चैं एसरी बुझन स्वाकिन चा कि auditor blog लें मैटेयल misstatement रही कि financial statement मा Hm mereka肉 मिसstatement रहा तरत्यों misstatement को nature चैंए इस्थू सबन्दा nature चैंए आजला our other position लाई असर गे नौ अशर गढ़ दे न हैनल 14 हाजे होल माइ असर गढ़ देना मतलब आरता प्रभेजिव चाहिए म钱 टोरा प्रभाजिए बानेगों चाहें जसले फ्राशल एस्टेट्मेंट लाए असर गढ़ छा गण तो यहाँ चाहें कि भायों क्वालिफाइड ओपिनियोन मां कि अधिटरले कि आधिनिफाइग गढ़ें कि मेटेरिल स्टेटमेंट को अवर ओल पोजिशन लाए असर गढ़ देना हो तेती बेला मा चाहिं तेती बेला मा ओडिटर ले क्वालिफाइड ओपिनियान इस्यू गढ़ छा सिंपल हो ओके लाइक एसको एक्जांपल पनी चाहिं एक्जांपल पनी लेख जो मने एकडम रामरो जो तो केस मा चाहिं क्वालिफाइड ओपिनियान इस्यू गढ़ेंचा ओके । ढवर्स अपिनियान चाहिं क्वालि लेला मा ओडिनियान अथ्या ओष्यू चाहिं क्वाल खे ओपिनियान इस्यू पनी ह्एं जो भेंदीय क्वालिफसे सिंप्रेटेमेला दिनियान गडमिणी मетрावी ट्रेंट अट्ड capabilities evidence जब की एक्वटाatorium इवटा आडिटल सॉफिशेंड एप्रोपीरेट आडिट इविदेंस अप्टेंद गौरेरा है ओडिटले चाहें एडभाट्ज ऐफिाट्श आप्विदेनस टिती बैला दिन छ gaan जव अडिटर सुफिसेंट अप्रोपिरेट अडिट एविडेंस अप्टेंड गारे रा रतेलाई इग्जामिनेशन गारे रा सबई अडिट प्रोसिजर रूर एपलाई गारे रा के कन्कुलूजान मा पूक्ष बांदा खेडी कि यो फैनाशनल एस्टेक्मेंट मा जुन मिस स्टेक्मेंट रहेको छाँ त्यो मिसस्टेक्मेंट ले चाहे है इंडिभीजुली अथुबा त्यलाई और मिस्टेक्मेंट सांगा अग्रेगेट मा उयर्यो भने य त्यो MPN पनी चाँ रो परवेजिव पनी छा मतलब सिंपल मां भन्यों भने एउटा अडिटर जसले सफिसेंड अप्रोपिरेट अडिट इविदेंस अप्रियन गारेगो छा तिसले एदी कंक्रूड गारेओ कि यो मिसस्टेट्मेंट हरू जुन मिसस्टेट्मेंट छे अडिटर ले पता लगा अब तर्षको लागे चाहिं क्यो वर्डिंग यूज गरने चा तो तवला यहां देको छा एक्जाम मा पहला पहला सोथियो पुरानो को छनरों मा अईलो को मा चाहिं सोधिरा को छाईन अगे now the third is disclaimer of opinion माला लाग चाहिं यह वीडियो था पहला लाग चाहिं एदा में simple हुने वाला चाहिं, short हुने वाला चाहिं so disclaimer of opinion अब disclaimer of opinion चाहिं क्या मा दीने था a disclaimer of opinion is expressed when the appointed auditor is unable to obtain sufficient appropriate auditive evidence on which to base the opinion that is a limitation in scope मतला disclaimer of opinion चाहिं ओडिटल ले तेती वला दीन चाहिं जब एवटा auditor ले sufficient appropriate audit evidence नहीं obtain गणना सोग देना तेती वला चाहिं disclaimer of opinion दीन चाहिं मतला एवटा auditor ले तपाईको entity मा ओडिट गणना आयो रो ते ओडिट गणनला लाई ते ले तो sufficient appropriate audit evidence नहीं obtain गणना सोग देना आपनो ओपिन्यन क्येको आधार मा दीन चाहता दीन शोग देना opinion based गण थियो अथा जुन opinion को आधार मा चाहते ले आपनो ओपिन्यन निन थियो तो नहीं यादी अप्टिन गणना सोग न वने तेती वला माचे auditor ले किए गणना खेरी disclaimer of opinion issue गण चाहिं अथवा the auditor concludes that the possible effect on the financial statement of undetected misstatement if any could be both material and पर्वेजिव अथवा अडिटले यो conclude गार छा कि possible effect मतलब financial statement मा हुना सकने जुन असर छा हुना तो अईले मेले चाहिं obtain auditiveness अप्टेन गणरेको छाहिं ना तरह यादी मेले गणरेक भाए रजुन statement भेटक भाए misstatement मेटक भाए तो misstatement को possible effect चाहिं तो misstatement को possible effect यदी financial statement मा material रपपर व्यजिव छा भने तो केसमा पनी disclaimer of opinion देन छा बुझन भाए उस्वा मेले यहाँ चाहिं audit report र audit opinion को कुरागर्यों मेले भने अले modified report मा अचाहिं unqualified opinion र modified report मा चाहिं अहिता पाई को तीनोटा होने भाए यवटा adverse opinion र यवटा disclaimer of opinion र को चाहिं qualified opinion so thank you so much for watching this video take care bye bye